सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ेंगे व्याकरण सोपान। व्याकरण सोपान के अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे समरूपी भिन्नार्थक शब्द। समरूपी भिन्नार्थक शब्द वे होते हैं जो सुनने में तो एक समान लगते हैं, लेकिन उनके अर्थ अलग-अलग होते हैं। जैसे कोई वाक्य ले लीजिए कि संसार में कोई छोटा या बड़ा नहीं, सब एक समान हैं। सेकंड है, हमें अपने से बड़ों का सम्मान करना चाहिए। और एक शब्द हम कह सकते वाक्य कि वह बाजार से सामान लेने गई है। तो बेटा आपने उपयुक्त वाक्यों में देखा कि समान, सम्मान और सामान तीनों के अर्थ अलग-अलग हैं। समान का अर्थ है एक बराबर, सम्मान का मतलब है आदर देना, रिस्पेक्ट देना, और सामान का मतलब है वस्तु यानी कोई चीज। यानी कि समरूपी भिन्नार्थक शब्दों में हमें सुनने में तो एक जैसे लगते हैं, लेकिन उनके अर्थ अलग-अलग होते हैं। जैसे उदाहरण देखिए, अचार यानी आम, नींबू आदि का अचार खाने वाली चीज़ है ना। फिर है आचार यानी आचरण, व्यवहार। फिर है और और, और का मतलब है तरफ यानी दिशा आदि। और का मतलब है तथा, ज़्यादा। योग यानी जोड़, योग्य, लायक यानी काबिल होना। उपयुक्त, ठीक, उपयुक्त ऊपर कहा गया। जैसे आपको अपठित गद्यांश दिया होता है और उसके नीचे कुछ क्वेश्चंस दिए होते हैं, प्रश्न दिए होते हैं, तो लिखा होता है ना कि उपयुक्त गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यानी उपयुक्त का मतलब है जो बात ऊपर कही गई हो, लिखी गई हो। नेक्स्ट है बेल यानी एक लता, बैल यानी एक पशु। समान एक जैसा, सामान कोई वस्तु, वस्तुएं। आसमान यानी आकाश, गगन। और असमान जो बराबर ना हो, जो समान ना हो। भवन, महल, घर।
भुवन, संसार यानी जगत। धन्यवाद।